साथियों, अगर आप लोग ये सोचते हो कि SSC gd कांस्टेबल भर्ती 2024 के जब फॉर्म आ जाएंगे, फार्म भरने के बाद मैं तैयारी स्टार्ट करूंगा, तो आप लोग एकदम से गलत हो, क्योंकि इस तरीके से आप लोग कभी भी अपना एग्ज़ाम जो है वो क्लियर नहीं कर सकते हो और जो 24 की वैकेंसी है वो आपके लिए एक सपना बन के रह जाएगी। तो इस वीडियो में आपके लिए एक इम्पोर्टेंट और एक सतो एक्सपेक्टेड जो syllabus है आपके लिए वो लेके आया हूँ, क्योंकि इस syllabus के हिसाब से आप लोग तैयारी करोगे तो आपको सिलेक्शन लेने से कोई रोकने वाला नहीं है और आपका जो सिलेक्शन है वो 100% यहाँ पे होने वाला है। तो प्यारे से तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन पल पल मिलती रहे। तो हम लोग सबसे पहले बात करते हैं हिंदी के बारे में, ठीक है, क्योंकि हिंदी जो है आपके लिए स्कोरिंग सा तो सब्जेक्ट होने वाला है। इसी सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा बच्चे स्कोर करते हैं और इसी सब्जेक्ट में बच्चे सबसे ज़्यादा हल करते हैं। आप लोग पता है कि 80 क्वेश्चन आने वाले हैं syllabus बदलने के बाद, और आपको 60 मिनट का यहाँ पे टाइम दिया जाएगा और यहाँ पे 160 नंबरों की आपकी परीक्षा होने वाली है। तो हिंदी में हम लोग देखेंगे, इसको थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ अगर आपको दिख नहीं रहा हो। उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची शब्द, संधि और विच्छेद। तो ये आप लोग देखो, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची शब्द जी आपके लिए एकदम सच्चा तो इम्पोर्टेंट चैप्टर है। इनको आपको सही तरीके से तैयारी करनी है। और ये पूरा तो syllabus है ही आपका, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और संधि से तो आपके 1 से 2 क्वेश्चन आएंगे, इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं। सामासिक पदों की रचना और समास विग्रह, इससे भी 1 से 2 क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। और विपरीतार्थक विलोम शब्द, देखिए विलोम शब्द से लगभग 3 से 4 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, क्योंकि syllabus बदल चुका है, 2 से 3 ही क्वेश्चन यहाँ पे आएंगे विलोम शब्द से। और उसके बाद मुहावरे और लोकोक्ति, तो इससे तो एक क्वेश्चन कन्फर्म में बनेगा। तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके हैं कि वाक्यांशों के लिए सार्थक शब्द, इससे आपके 2 से 3 क्वेश्चन बनने वाले हैं। और शब्द युग में इससे भी 2 से 3 क्वेश्चन बनने वाले हैं। जी आपके लिए स्कोरिंग सब्जेक्ट है, क्योंकि इन्हीं सब्जेक्ट को तैयार कर लो, अगर आप लोग तक कर लोगे सही से तो आपको सिलेक्शन लेने से कोई नहीं रोकने वाला। और आपका ये है संज्ञा शब्दों से विशेषण बनाना, अनेकार्थक शब्द, अनेकार्थक शब्द से लगभग सातों 5 क्वेश्चन तक मिल जाते हैं। वाच्य होगा, उसके बाद वाक्य शुद्धि है आपके पास syllabus में, और शब्द मतलब कि शब्द शुद्धि, अंग्रेजी के परिभाषित, ये भी एक नया सब्जेक्ट जोड़ा गया है। हो सकता है अभी चेंज होगा जब syllabus फिर से, तो हो सकता है ये syllabus जो है आपका हट जाएगा।
उसके बाद क्रिया सकर्मक और अकर्मक क्रिया आती है, ठीक है। और मतलब कि एक कार्यालय पत्र जो होता है, जैसे आप लोग पत्र जारी होता है, गैजेट जारी होता है, उससे सपोज एक क्वेश्चन आता है और इसका एक दो नंबर रहता है। सरल, संयुक्त और मिश्रित वाक्य से एक दो क्वेश्चन आपके आते हैं। ये तो syllabus आपको हो गया है हिंदी का, क्योंकि हिंदी जो है वो सभी बच्चे हल कर लेते हैं और ये स्कोरिंग सब्जेक्ट भी होता है, क्योंकि हिंदी में अगर आप लोग यहाँ पे बीस क्वेश्चन में से अट्ठारह क्वेश्चन सही कर लोगे तो आपको ये सब तो बेनिफिट हो जाएगा। तो बच्चों की सबसे बड़ी परेशानी ये होती है जनरल नॉलेज, मतलब कि जीके, जीएस, करंट अफेयर आप लोग पढ़ते होंगे तो आप लोग बहुत दिक्कत होती है, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनको याद हो जाता है जल्दी से। तो इसमें जो है भारत और उसके पड़ोसी देश, ये एसएससी मतलब कि एसएससी जो है वो ये क्वेश्चन जरूर पूछता है, भारत और उसके पड़ोसी देश। इसमें से आपको दो से चार क्वेश्चन मिलेंगे। और उसके बाद खेल, खेल से तो एक दो क्वेश्चन आपके आएंगे और संविधान से एक से दो क्वेश्चन मिलेंगे, संस्कृत से मिलेंगे, भूगोल से मिलेंगे, इतिहास से मिलेंगे। अब आप लोग सोचोगे कि भूगोल इतिहास तो बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन कुछ जो सेलेक्टिव चैप्टर हैं वहाँ से क्वेश्चन आते हैं, वो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। और यहाँ पे आर्थिक समस्या जो होती है, जैसे आपका इकोनॉमिक होता है, इसमें से क्वेश्चन आते हैं, और सामान्य राजनीतिक से और वैधानिक अनुसंधान, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वैधानिक अनुसंधान इंपॉर्टेंट, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आएंगे हम लोग रीजनिंग पे, तो रीजनिंग एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है, ठीक है, क्योंकि रीजनिंग में काफ़ी बच्चे क्वेश्चन गलत कर देते हैं और ऐसे बच्चे कुछ होते हैं जो बीस में से बीस भी करके आते हैं। तो है आपका यहाँ पे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अवलोकन होता है, समानता है, भेद होता है, अंकगणित तर्क होता है, अंकगणित मतलब कि ये आप लोग रीजनिंग देख लो, कोडिंग डिकोडिंग होता है, रिश्ते की मतलब कि रिलेशनशिप होता है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो सब्जेक्ट है ये आपके लिए महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि लगभग नाइन्टी परसेंट बच्चे जो होते हैं वो मैथ में फेल हो जाते हैं, और यहाँ पे जो दस परसेंट बच्चे बचते हैं वही सिलेक्शन पाते हैं। किस वजह से? सिर्फ सिर्फ मैथ की वजह से, क्योंकि जो दस परसेंट बच्चे हैं वही सब तो यहाँ पे अट्ठारह से बीस क्वेश्चन मैथ में करते आते हैं और उनका जो स्कोर है वो हाई हो जाता है, ठीक है। और जो हिंदी में रीजनिंग में क्वेश्चन करेंगे पूरे, लेकिन उनका जो स्कोर है वो लो हो जाता है और वो लोग मैथ से मार खा जाते हैं। <clears throat> मैथ में जो सबसे इम्पोर्टेंट है संख्या प्रणाली से, मतलब कि सिंप्लीफिकेशन है, भिन्नार्थक है, मौखिक अंकगणित है, संपूर्ण संख्या की गणना, दशमलव है, और संख्या के बीच संबंध प्रतिशत आपका है, ये समय और काम, औसत ब्याज, लाभ हानि अनुपात, छूट, समय, दूरी, क्षेत्र मिति और अनुपात, समान समानुपात, ये सभी इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं। इनको आप लोग तैयार कर लोगे तो आपको सिलेक्शन लेने से कोई यहाँ पे रोकने वाला नहीं है। तो एक सब्सक्राइब इस वीडियो के लिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, बस।